नमस्कार। देश लोकसभा चुनाव के दहलीज पर खड़ा है। बिहार में चुनाव को लेकर रणनीति बन रही है। 40 लोकसभा सीट वाले प्रदेश बिहार में भाजपा राम के साथ साथ मोदी के चेहरे पर वोट मांग रही है। दूसरी ओर बिहार की जो मौजूदा विपक्षी दल है, जिसमें सबसे बड़ी पार्टी राष्ट्रीय जनता दल है, वो 17 साल बनाम 17 महीने की सरकार के नाम पर वोट मांग रही है। तो आपको ये समझना होगा कि बिहार की सियासी सरगर्मी जो बढ़ी हुई है, इसमें Tejashwi Yadav की कितनी बड़ी भूमिका होनी है। 2019 के चुनाव की अगर बात करें तो 2019 के लोकसभा चुनाव में बिहार में एनडीए ने उनचालीस सीटों पर जीत हासिल की थी। एक सीट कांग्रेस चुनाव जीती थी किशनगंज लोकसभा सीट पर, और दूसरी ओर आरजेडी की बात करें तो शून्य पर सिमट गई थी। लेकिन इस बार जो भी सर्वे हो रहे हैं, जो भी पब्लिक ओपिनियन के सर्वे आ रहे हैं, वो ओपिनियन पोल बता रहा है कि बिहार में लगभग 10 सीटों पर बिहार में महागठबंधन जीतने जा रही है। महागठबंधन के अंदर आरजेडी की सबसे बड़ी जीत होते दिख रही है। तो खैर, ये तो मुद्दा होगा चुनाव के वक्त की बिहार की जनता ने किसे कितना वोट देकर जिताया, नतीजे आएँगे तब। लेकिन फिलहाल बिहार के नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav बिहार की जनता के बीच लगातार वो काम बता रहे हैं जो सत्रह महीने की सरकार में रहते Tejashwi Yadav ने किया है। Tejashwi Yadav को इस बात का भरोसा ही नहीं बल्कि पूरा यकीन है कि बिहार की जनता उन्हें पढ़ाई, कमाई, दवाई, सिंचाई, सुनवाई और कार्रवाई वाली सत्रह महीने की सरकार का काम देखकर वोट देगी। बिहार की जनता को यह तय करना है कि 40 लोकसभा सीटों पर जिताकर किसे केंद्र की सत्ता में मजबूत करने के लिए यहां से दिल्ली भेजती है। लेकिन Tejashwi Yadav ये उपलब्धियां गिना रहे हैं कि जो हमने 17 महीने की सरकार में किया है, 17 साल के सरकार में नरेंद्र नरेंद्र मोदी की पार्टी भाजपा नीतीश कुमार के साथ मिलकर नहीं कर पाई। Tejashwi Yadav बिहार में वो मॉडल दिखा रहे हैं जो 17 महीने की सरकार में उन्होंने काम करके दिखाया। तो Tejashwi Yadav का मॉडल क्या है ये आपको समझाएं, इससे पहले Tejashwi Yadav का एक फेसबुक पोस्ट देखिए। मेटा की प्रोफाइल फेसबुक पर Tejashwi Yadav ने लंबी चौड़ी पोस्ट की है और ये Tejashwi Yadav का पोस्ट आप देख रहे हैं, जिसमें Tejashwi Yadav अपनी उपलब्धियों के साथ ये गिना रहे हैं कि कैसे बिहार में सत्रह महीने की सरकार में उन्होंने जो काम किया उसके बाद अलग माहौल बदला। धर्म की राजनीति से बाहर देश की बहुसंख्यक आबादी है जो नौकरी, अच्छी शिक्षा, स्वास्थ्य व्यवस्था, विकास और रोजगार मांगती है। यही देश की बहुसंख्यक आबादी महंगाई, गरीबी और बेरोजगारी से त्रस्त है। विगत दस वर्षों में BJP शासन में खाद्य पदार्थों के दाम में अप्रत्याशित वृद्धि हुई है। गैस सिलेंडर 400 के बजाय 1000 से अधिक हो गया है। रसोई का सारा बजट गड़बड़ा गया है। मध्यम और निर्मन निम्न मध्यम वर्ग महंगाई और बेरोजगारी से परेशान है। विगत 46 वर्षों में देश में सबसे अधिक बेरोजगारी दर है, जो नई नौकरियां देना तो दूर, मोदी सरकार निजीकरण कर पहले से कार्यरत कर्मचारियों की नौकरियां छीन रही है। निजी क्षेत्र में नौकरियां घटी है। देश में गरीबी का आलम यह है कि खुद मोदी सरकार मानती है कि 80 करोड़ लोगों को मुफ्त राशन वितरण करना पड़ रहा है। एनडीए सरकार के नोटबंदी जैसे बिना सोचे समझे लिए गए फैसलों तथा बड़े उद्योगपतियों के पक्ष में नीति बना गलत निर्णय लेने से छोटे व्यापारी एवं लघु एवं मध्यम उद्योग धंधे समाप्त हो रहे हैं, जिससे करोड़ों की संख्या में स्वरोजगार खत्म हो गए हैं और हो रहे हैं। BJP सरकार ने संवैधानिक संस्थाओं का दुरुपयोग कर उनकी विश्वसनीयता को समाप्त कर दिया है। BJP नेता संविधान बदलने और आरक्षण खत्म करने की बातें कर रहे हैं ताकि आरएसएस का विभाजनकारी एजेंडा लागू किया जाए। मोदी सरकार ज्वलंत मुद्दों से ध्यान भटकाने के लिए चुनाव पूर्व नित्य नए प्रपंच रचती है, हेडलाइंस मैनेजमेंट करती है। दस वर्षों में जनता इन्हें अच्छे से जान, जान और पहचान चुकी है। इस बार जनता मुद्दों पर मतदान कर अपने वोट की चोट से झूठ बोलने वाले, भ्रम फैलाने और नफरत बांटने वाले को सजा देगी। तो ये बिहार के नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav का फेसबुक पोस्ट है। बिहार में मैंने पहले ही कहा कि चुनाव की तैयारियां चल रही है, तो ये Tejashwi Yadav का वो पोस्ट है जिसमें Tejashwi Yadav ये बता रहे हैं कि केंद्र की जो 10 वर्षों में नरेंद्र मोदी की सरकार रही है, नरेंद्र मोदी की सरकार में आखिरकार हुआ क्या है। Tejashwi Yadav ये बता रहे हैं कि देश में महंगाई, बेरोजगारी कितनी बढ़ गई है और वो ये भी कह रहे हैं कि खुद मोदी सरकार ये मानती है कि 80 करोड़ लोगों को मुफ्त की राशन से उनका दिनचर्या चल रहा है। तो ऐसे में Tejashwi Yadav का ये फेसबुक पोस्ट इस वजह से भी काफी महत्वपूर्ण है कि बिहार की आम आवाम को ये जब वो नौकरी बांटकर सत्रह महीने की सरकार में लगभग पाँच लाख नौकरी देकर ये संकेत दे रहे हैं कि नौकरियाँ केंद्र सरकार ने कितनी दी है, बेरोजगारी कितना बढ़ा है और सिलेंडर की कीमत की मैं बात करूँ तो 400 से 1400 पार वाली वो बातें कर रहे हैं। ये Tejashwi Yadav का एक बड़ा मास्टरस्ट्रोक है। देखिए, बिहार में Tejashwi Yadav की अगर राजनीतिक छवि की आप बात करें तो एक नौजवान चेहरे हैं, लेकिन Tejashwi Yadav बिहार के सियासत में वो व्यक्ति बन चुके हैं जिन्होंने एक अलग रणनीति बनाई और यही वजह है कि 24 के चुनाव में भाजपा के लिए एक बड़ी मुसीबत बनकर तेजस्वी प्रसाद यादव सामने आते दिख रहे हैं। जो सत्रह महीनों की सरकार में तेजस्वी ने बिहार की जनता को काम करके दिखाया, वो मास्टरस्ट्रोक तेजस्वी को और कामयाब बना रहा है। फिलहाल आप टुडे Bihar News के साथ बने रहें। धन्यवाद।